नमस्कार दोस्तों, आज मैं पांच बेहतरीन प्रश्न आपके सामने लाया हूं missing number के। सबसे पहला सामने आपके प्रश्न ये रहा, ये देख लीजिए, ये एक श्रृंखला दी हुई है, इसमें एक missing number है, इसे आपको बताना है कि यहाँ पर क्या आएगा। तो आप इस प्रश्न में ध्यान से देख सकते हैं कि इसके बाद का जो टर्म है पाँच के बाद अट्ठारह आ रहा है, एक सौ चौहत्तर के बाद पाँच सौ पच्चीस आ रहा है और पाँच सौ पच्चीस के बाद पंद्रह सौ अठहत्तर आ रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाँच में तीन से मल्टीप्लाई करिए और तीन को ऐड कर दीजिए, अट्ठारह आ गया। पाँच तीन पंद्रह प्लस तीन अट्ठारह आ गया। वैसे ही यहाँ पर भी आप देख लीजिए, एक सौ चौहत्तर में तीन को मल्टीप्लाई कीजिए और तीन को ऐड कर दीजिए तो पाँच सौ पच्चीस आ रहा है। एक सौ चौहत्तर में तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ बाईस हो रहा है, पाँच सौ बाईस में तीन ऐड करेंगे तो पाँच सौ पच्चीस हो रहा है। इसके बाद जस्ट देखिए पाँच सौ पच्चीस में आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और तीन को ऐड करेंगे तो पाँच सौ अठहत्तर बन जाएगा, क्योंकि पाँच सौ पच्चीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह सौ पचहत्तर और तीन को ऐड करेंगे तो पंद्रह सौ अठहत्तर हो जा रहा है। तो इसी प्रकार हमें ये मालूम हो गया कि 18 के बाद जो टर्म आया होगा 18 को तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और तीन ऐड करना पड़ेगा, तो अट्ठारह तिया चौवन, चौवन प्लस तीन सत्तावन हो जाएगा, तो 57 राइट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको सोचना था। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, फाइंड द missing number. ये देख लीजिए आपके पास ये missing number है, इसके बारे में आपको बताना है कि यहाँ कौन सा नंबर आएगा, यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे सर्कल के बीचों बीच तीस है और किनारे किनारे चार तीन दो एक, तो किस प्रकार का कॉम्बिनेशन बन रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो चार तीन सात दो नौ एक दस, ये दस हो गया। बाहर के नंबर को ऐड करने पर दस आ रहा है और उसमें अगर दस में तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीस आ जाएगा। वैसे यहाँ पर देखिए बाहर के नंबरों को ऐड कीजिए, पाँच चार नौ, नौ तीन बारह, बारह दो चौदह, चौदह को तीन से मल्टीप्लाई कीजिए, चौदह तीन बयालीस हो जा रहा है। इसका मतलब यहाँ भी यही प्रकार का सीक्वेंस हो रहा होगा। तो इसी प्रकार का यहाँ भी सीक्वेंस बन रहा होगा, छः तीन नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह को हम तीन से मल्टीप्लाई अगर करें तो अट्ठारह तीया क्या हो जाएगा, अट्ठारह तीया चौवन, तो फिफ्टी फोर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार आपको ये सोचना था। नेक्स्ट प्रश्न ये सामने आपके लिए रहा, यहाँ भी उसी प्रकार का प्रश्न है लेकिन इसका कंसेप्ट अलग है। अगर पिछले कंसेप्ट की तरह लगाएंगे, चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे फिर तीन ऐड करेंगे, नहीं बन रहा है उस बात।
यहाँ पर वह बात नहीं बन रही है। लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए चार तीन, चार तीन बारह बारह पाँच साठ साठ में ये तीन मल्टी प्लस कर देंगे तब जाके तिरसठ हो रहा है। मतलब ये जो तीन नंबर है इधर के, इनको आपस में मल्टीप्लाई करके जो आपका लेफ़्ट साइड में नंबर है इसको ऐड कर दीजिए उसमें, तब आपका तिरसठ आ रहा है। वैसे यहाँ पर देखिए पंचों का बीस बीस तिया साठ साठ में छः को प्लस करेंगे तब जाकर सिक्सटी सिक्स हो रहा है। ये ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए मैंने लिए हैं। तो यहाँ पे देखिए सात तिया इक्कीस, इक्कीस पाँचा ये आपका इक्कीस गुणे पाँच हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा। एक सौ पाँच में छः ऐड कर देंगे तब जाकर एक सौ ग्यारह आ जाएगा। तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको ये सोचना था। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, यहाँ पर missing number आपको बताना है। फाइव रेशियो एक सौ चौबीस है, उसके बाद सात के रेशियो में क्या आएगा आपको ये बताना है। तो ध्यान से आप अगर देखेंगे, पाँच का अगर आप क्यूब करेंगे तो आपका क्या हो जा रहा है, एक सौ पच्चीस हो जा रहा है। उसमें एक माइनस कर दीजिए, एक सौ चौबीस है। और ऐसे यहाँ भी कंसेप्ट है, सात का क्यूब करके उसमें एक माइनस कर दीजिए, ठीक है। सात का क्यूब करेंगे, सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा, उनचास को सात से मल्टीप्लाई करेंगे, नौ सात तिरसठ, तीन छः, सात चार सात अट्ठाईस, अट्ठाईस छः, अट्ठाईस छः चौंतीस हो जाएगा, उसमें एक माइनस कर दीजिए तो तीन सौ बयालीस, तीन सौ बयालीस राइट आंसर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपको ये सोचना था, ठीक है। तो सबसे बड़ा प्रश्न होता है कि हम सोचें कैसे एग्जाम में, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे तो जो प्रैक्टिस आपने की हुई है ना उसी में से आता है बच्चों, ये कुछ नए चीज़ें नहीं हैं, ठीक है, जो आपने प्रैक्टिस की होगी और एग्ज़ाम में ऑटोमेटिक आपके दिमाग में ये आ जाएगा, क्योंकि सारी चीज़ें आपके दिमाग में होंगी ही। एग्ज़ाम में जब आप करने बैठेंगे तो आपको पता लग जाएगा, खुद ही दिख जाएगा कि यहाँ पर कौन सा कंसेप्ट लगाना है, कि क्या सोचें हम ये नंबर आ जाए, तो उसकी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब ये प्रश्न आपके सामने ये रहा, तो बीच में पाँच दिया हुआ है, किनारे किनारे ये नंबर दिए हुए हैं, ये missing number आपसे पूछा हुआ है। तो यहाँ पर आप एक ध्यान दीजिए, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे पाँच तीय पंद्रह, उसमें एक प्लस कर दे रहे हैं, एक को प्लस कर दे रहे हैं तो ये सोलह आ जा रहा है। तो इसी प्रकार सब जगह हो रहा है। यहाँ पे देखिए सोलह गुणे पाँच, सोलह पाँच अस्सी हो जा रहा है, उसमें एक ऐड कर दीजिए तो आई इक्यासी आ जा रहा है। ऐसे ही इक्यासी को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें एक ऐड कर दीजिए तो चार सौ छः बन जा रहा है, क्योंकि इक्यासी को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ पाँच हो रहा है, उसमें एक प्लस कर देंगे चार सौ छः हो रहा है। और वही कंसेप्ट यहाँ भी होगा, चार सौ छः को पाँच से मल्टीप्लाई करने पर उसमें एक जोड़ दीजिए। चार सौ छः को अगर आप पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तीस और ये पंचों का बीस, इसमें एक को प्लस कर देंगे तो बीस इकतीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो डी उसका सही जवाब हो जाएगा। इस प्रकार आपको ये सोचना था। तो ये पांच बेहतरीन प्रश्न missing number के हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इनमें से कितनों के जवाब आपको मालूम थे, ईमानदारी से बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में और बेहतरीन प्रश्न आपके सामने लाएंगे, तो देखते हैं कि आपको उनके जवाब मालूम है या नहीं। हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।